जहां Ayodhya में एक तरफ रामलला का मंदिर बन रहा है, लगातार विकास के काम हो रहे हैं और आज न्यूज़ स्टेट की टीम एक ऐसे समाधि स्थल, एक ऐसे मंदिर पर आ पहुंची है जिसके बारे में पौराणिक कथाएं भी हैं, महत्वता भी है। वो समझेंगे, वो जानेंगे। सबसे पहले आपको तस्वीर दिखा देते हैं। तस्वीर देखिए, चक्रवर्ती सम्राट राजा दशरथ की ये समाधि स्थल है और मंदिर भी है, पौराणिक मान्यताएं भी हैं और तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। हमारे साथ संदीप दास जी महाराज मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि क्या महत्व है और क्या है इसके पीछे की कहानी। वो समझाते रहिए, दर्शकों को बताइए कि है क्या।
जय सिया राम। यह वह स्थल है जहाँ पे चक्रवर्ती महाराज दशरथ जी का अंतिम संस्कार किया गया था। आज के समय पे जितने श्रद्धालु बाहर से आने वाले हैं उन्हें केवल इतना ही पता है श्री राम जन्मभूमि, हनुमानगढ़ी, कनक भवन, दशरथ महल, सरजू स्नान, नागेश्वर नाथ इत्यादि मंदिर दर्शन करने के बाद ही वो वापस चले जाते हैं। हमारी Ayodhya की जो शास्त्रीय सीमा है लगभग चौरासी कोस में फैली हुई है और वहाँ से Ayodhya से शास्त्र घाट लक्ष्मण से लेके दशरथ समाधि स्थल जो है ये प्रमुख स्थल है जहाँ पे महाराज का दाह संस्कार किया गया है, जो एक मत्स्याकार में है, जो मूल Ayodhya है। किसी मछली को पूरा पश्चिम दिशा में रख दिया जाए तो जो मछली का जो मुख वाला हिस्सा है वो है गुप्तार घाट, वो भी एक हरी है, गुप्त हरी, जहाँ से श्री राम जी परम धाम को गए। मछली का हृदय क्षेत्र जो Ayodhya शहर में जितने पौराणिक तीर्थ स्थल हैं वो हृदय क्षेत्र है। जहाँ पर इस समय हम सब खड़े हैं, जहाँ पे महाराज दशरथ जी का दाह संस्कार किया गया है, यह पूंछ वाला हिस्सा है। जो मछली के दोनों पर होते हैं, एक नंदीग्राम भरत कुंड जहाँ पे भरत जी ने तपस्या किया था, दूसरा मख भूमि जहाँ पे महाराज दशरथ जी ने पुत्र प्राप्ति के लिए यज्ञ किया था। ये हमारे यहाँ की मूल Ayodhya है। जो अब बात आती है कि महाराज दशरथ जी का यहाँ पे दाह संस्कार क्यों किया गया।
समाधि स्थल यही है।
हाँ, ये वह स्थल है जहाँ पे महाराज जी का दाह संस्कार किया गया है। जिस समय महाराज दशरथ जी का शरीर छूटा है, राम जी लक्ष्मण जी वनवासी चले गए थे, भरत और शत्रुघ्न जी थे, लेकिन उस समय वो भी ननिहाल में थे। वशिष्ठ जी के द्वारा दूत भेज के उन्हें बुलाया गया। तो यहाँ आने के बाद भरत जी ने कहा, हमारे पिताजी का अंतिम संस्कार ऐसे स्थान पर किया जाए जहाँ किसी अन्य का दाह संस्कार ना किया गया हो। इसके लिए जगह का शोध शुरू हुआ। वशिष्ठ जी के नेतृत्व में जितने आचार्य विद्वान इस कार्य में लग गए कि वह सबसे पवित्र भूमि कौन सी है जहाँ पे महाराज दशरथ जी का दाह संस्कार किया जा सके। तो शोध करते करते जब यहाँ पर पहुँचे, यह बिल्लोहरी घाट नाम से घोषित है। यह Ayodhya की सब थरियों में से प्रमुख हरी बिल्लोहरी घाट है जहाँ पे महाराज जी का दाह संस्कार किया गया। हमारे सनातन धर्म में जब किसी का दाह संस्कार किया जाता है तो पहले चार खूंटे लगाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे महाराज दशरथ जी को दाह संस्कार करने के लिए केवल तीन खूंटे की ही पवित्र भूमि मिली थी जहाँ किसी अन्य का दाह संस्कार नहीं हुआ था। चौथा खूंटा ऐसा था जहाँ किसी किसी का पहले से दाह संस्कार हो चुका था। उस पर भरत जी ने अपना बायां हाथ लगा के उस जगह को शुद्ध किया। उसके बाद फिर चक्रवर्ती महाराज दशरथ जी का पे दाह संस्कार किया गया।
दाह संस्कार के बाद हमारे सनातन धर्म में कुछ नहीं बचता है, उस जगह पे राख बसती है। तो अगर वैसे आज त्रेता युग से अगर वैसे छोड़ दिया जाता तो आज ये बताने तो कोई नहीं तक महाराज जी का दाह संस्कार कहाँ पे हुआ है। तो उसी स्थल पे ये प्रतीकात्मक रूप से समाधि स्थल बनाई गई है, जिनके ऊपर चारों भाइयों के चरण पादुका हैं। ये काली काली जो है पिंडवेदी हैं, ये गुरु वशिष्ठ के चरण चिन्ह है। ये पहले के अस्त्र शस्त्र जिसमें आज तक जंग नहीं लगा है, प्राचीन अस्त्र शस्त्र हैं जिसमें आज तक जंग नहीं लगा है।
महत्व क्या है? महत्व
इस स्थल पे दशरथ जी के समाधि स्थल पे दर्शन करने का सबसे बड़ा महत्व है। अगर शनि की पीड़ा साढ़े साती अढ़िया महादशा अगर किसी के ऊपर चल रही है तो यहाँ दर्शन पूजन करने से शनि जी की विशेष कृपा होती है, जिसका वर्णन पद्म पुराण में है।
मतलब जो आए तो साढ़े साती से उसे मुक्ति मिल जाए।
साढ़े साती अढ़िया महादशा अगर शनि की किसी भी प्रकार की पीड़ा अगर उसके ऊपर चल रही है तो महाराज दशरथ जी के स्थल पर प्रणाम करने के बाद शनि जी की विशेष कृपा होती है, जिसका वर्णन पद्म पुराण में है। आगे विग्रह मंदिर के है,
है क्या क्या मंदिर में क्या क्या है?
बीच में महाराज दशरथ जी हैं, बगल भरत और शत्रुघ्न जी हैं और उनके बगल गुरु वशिष्ठ जी विराजमान हैं।
एक साढ़े साथी, इसके अलावा और कोई पूजन लाभ?
ये सबसे पवित्र भूमि है जहाँ महाराज का दाह संस्कार किया गया। तो राम राम सब कहे दशरथ कहे कोई एक बार दशरथ कहे कोटि यज्ञ फल हुए। ऐसे चक्रवर्ती नरेश महाराज दशरथ जी की समाधि स्थल सबसे पवित्र पुण्य भूमि वैसे ही है। और उसके बाद सबसे बड़ा महत्व फिर शनि जी का है, जो न्याय के देवता हैं, कर्मों के फल देने वाले हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद महाराज जी बात करने के लिए। तो सुना आपने, हालांकि एक तरफ ram mandir का निर्माण हो रहा है तो दूसरी ओर आज न्यूज़ स्टेट आपको दशरथ समाधि स्थल के बारे में बता रहा है। यहाँ आने का महत्व ये दर्शन पूजन मात्र से ही साढ़े साती से मुक्ति मिल जाती है। वीडियो जर्नलिस्ट सिद्धार्थ के साथ राहुल राजपूत, न्यूज़ स्टेट Ayodhya.